आज हम बात करते हैं पर्यावरणीय अध्ययन के अंतर्गत स्थानीय पेड़ पौधों के अंतर्गत औषधीय पौधों के बारे में। इसके पहले वाले वीडियो में हमने स्थानीय या क्षेत्रीय पेड़ पौधों की चर्चा की थी। आज बात करेंगे औषधीय पौधों की। उसके पहले आप लोग दो मिनट विचार करिए कि हम कितने प्रकार के मसालों का प्रयोग अपने घरों में करते हैं। उन मसालों का अगर हम प्रयोग करते हैं तो क्या सिर्फ वो स्वाद मात्र के लिए करते हैं या उनका अपना कोई औषधीय महत्व है? तो आप पाएंगे उनका अपना औषधीय महत्व है, इसीलिए उन मसालों का प्रयोग आज से नहीं हम वर्षों से कर रहे हैं। जैसे काली मिर्च, जैसे लौंग, जैसे धनिया, इनका अपना एक औषधीय महत्व है। आज हम उन्हीं में से कुछ प्रमुख पौधों की चर्चा करेंगे और शुरुआत करेंगे नीम से। नीम सब भली भांति परिचित हैं। यह मिलियासी कुल का पौधा है और इसका जो बोटेनिकल नेम है एजाडिरेक्टा इंडिका। बोटेनिकल नेम याद रखना आपको, एजाडिरेक्टा इंडिका। यह औषधि दृष्टि से अत्यधिक महत्वपूर्ण है। यह भारत और पाकिस्तान में सामान्य रूप से पाया जाता है। पौधे के लगभग सभी भाग, चाहे पत्ती हो, तना, पुष्प, फल, ये प्रयोग किए जाते हैं। यह मधुमेह में अत्यधिक लाभकारी है। इसका प्रयोग शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए किया जाता है। यह जीवाणुनाशी, रक्त शोधक एवं त्वचा विकारों में गुणकारी होता है। आपने देखा होगा कि गांवों में गर्म पानी में नीम की पत्तियां डाल करके ठंडियों में नहलाया जाता है बच्चों को। पौधों की जो पत्तियां होती हैं वो पाचक, वातहर, कफनाशक होती हैं और ये कीटाणुनाशक भी इसकी पत्तियां होती हैं। इसलिए जब अनाजों को सुरक्षित रखा जाता है, जैसे गेहूं के बीज को जब संरक्षित किया जाता है तो उसमें नीम की पत्तियों को मिलाया जाता है। और हम प्राचीन काल से भी नीम की जो टहनियाँ हैं, जो नीम के तने के टुकड़े हैं, उनका दातून के रूप में प्रयोग करते आ रहे हैं। अब हम बात करते हैं अगले पौधे की और वो है तुलसी। तुलसी सब भली भांति परिचित है। लगभग हर आंगन में, हर हिंदू परिवार के आंगन में तुलसी देखने को मिल जाती है। यह जड़ी बूटी की रानी के रूप में प्रसिद्ध है। इसका दोनों महत्व है, धार्मिक भी और औषधीय महत्व है। जनरली धार्मिक महत्व जो होता है वह उसके औषधीय महत्व से ही जुड़ा होता है। फिर इसका जो वानस्पतिक नाम है वो आपको ध्यान ही रखना होगा, ऑसिमम सैक्टम। तो जड़ी बूटी की रानी के रूप में प्रसिद्ध है तुलसी। तुलसी का बोटेनिकल नेम याद रखना है और तुलसी में पाए जाने वाले रसायनों का नाम भी आपको याद रखना होगा। यह लैमिएसी कुल का पौधा है और इसमें कुछ जैव सक्रिय रसायन पाए जाते हैं, ट्रेनिन, सेवोनिन, ग्लाइकोसाइड और कई एल्केलाइड्स। हालांकि अभी भी इसका पूरी तरह से विश्लेषण नहीं हो पाया है और भी इसमें रसायन उपस्थित हो सकते हैं। यह एक शाकी पौधा है, हर्ब कह सकते हैं, संपूर्ण भारत में मिलता है। इसकी जो पत्तियां होती हैं वो कफनाशक होती हैं, स्फूर्तदायक होती हैं और नज़ला जुकाम रोधी होती हैं। इसके अलावा लीवर की बीमारियां, खांसी तथा मलेरिया में भी तुलसी का प्रयोग काढ़े के रूप में होता है। फिर अगला औषधीय पौधा है बेल। बेल से सब लोग भली भांति परिचित हैं। ये वही सीजन चल रहा है जब बेल के पौधे हमको बेल के फल हमको देखने को मिलते हैं।
यह रुटेसी फैमिली का पौधा है। इसका जो बोटेनिकल नेम है एगले मार्मेलोस, एगले मार्मेलोस। इसमें एंटी फंगल, एंटी पैरासाइट गुण होते हैं। यह पाचन के लिए लाभकारी होता है। बेल में लैक्सेटिव गुण भी पाए जाते हैं जो पाचन के अलावा कब्ज, पेट दर्द और अपच जैसी समस्याओं से निजात दिलाता है। फलों को टॉनिक तथा रक्त प्रवाह रोधी के रूप में लिया जाता है। डायरिया, आंत की गड़बड़ियों तथा कब्ज के उपचार में उपयोगी होता है। बेल के फलों से एक ताजगीदायक पेय जिसे हम लोग शरबत कहते हैं वह भी तैयार किया जाता है। तो गाँवों में गर्मियों में अक्सर बेल का शरबत देखते हैं, प्रचलन में है, पीने को मिल जाता है। तो उसके पीछे वजह जो है वो ये नहीं कि ऑप्शन नहीं है, उसके पीछे वजह उसका औषधि महत्व है। अब हम अगले पौधे की तरफ बढ़ेंगे और वो है आंवला। सभी लोग परिचित हैं, एम्ब्लिका ऑफिसिनेलिस। सबसे पहले तो आपको ध्यान में रखना होगा इसका बोटेनिकल नेम। तो आंवले का बोटेनिकल नेम है एम्ब्लिका ऑफिसिनेलिस। यह यूफोरबिएसी कुल का पौधा है और विटामिन सी के का भरपूर या प्रचुर स्रोत होने के कारण यह पौधा प्रसिद्ध है। आप देखते हैं कि हम कई रोगों के इलाज के रूप में त्रिफला का प्रयोग करते हैं। उस त्रिफला चूर्ण में हर्रा, बहेड़ा और आंवला का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरह से त्रिफला चूर्ण का एक प्रमुख घटक है आंवला। विटामिन सी का ये प्रमुख स्रोत है और आजकल बात हो रही है इम्यून सिस्टम की, इम्यून की प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाने की, जिसमें आंवले जैसे या अन्य खट्टे फलों का प्रयोग किया जा सकता है। फिर इसका जो औषधि गुण है इनके अतिरिक्त बालों के तेल के रूप में भी प्रयुक्त होता है। इसका प्रयोग हम तेल, मुरब्बा इन सब के रूप में करते हैं। फिर इसी तरह से अगर हम अगले पौधे की तरफ चलें वो है ashwagandha, Withania somnifera. Botanical name Withania somnifera. Ashwagandha Ayurvedic दृष्टिकोण से कफवात नाशक होता है, वल्यकारक होता है, पुष्टकारक होता है, धातुवर्धक होता है। सभी जड़ी बूटियों में अश्वगंधा सबसे अधिक प्रसिद्ध जड़ी बूटी मानी जाती है। भारत में पारंपरिक रूप से अश्वगंधा का उपयोग आयुर्वेदिक उपचार के लिए किया जाता है। शोधकर्ताओं के अनुसार तनाव और चिंता के लक्षणों को दूर करने के लिए अश्वगंधा सबसे अधिक फायदेमंद साबित होता है। अश्वगंधा। अब एलोवेरा, इसको घृत कुमारी के नाम से भी जाना जाता है। इसे ग्वार गंदल या ग्वार पाठा के नाम से भी जाना जाता है। यह एक औषधीय पौधे के रूप में विख्यात है। मुख्य रूप से चर्म रोगों के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। कई स्किन डिजीज़ को इसके माध्यम से दूर किया जा सकता है। आपने देखा होगा कि इसका जो पल्प होता है उसको लोग स्किन पे या चेहरे पे लगाने का भी काम करते हैं। अब हम आगे बढ़ेंगे अफीम, ओपियम। अफीम का जो वैज्ञानिक नाम है सबसे पहले पैपेवर सोमनीफेरम, पैपेवर सोमनीफेरम है। और दूसरी बात ये ध्यान रखना है कि अफीम मिलता कहाँ से है, इसमें कौन सा रसायन प्राप्त होता है। अभी मैंने कहा कि कई हम मसालों का प्रयोग करते हैं, उनमें से एक होता है पोस्ता, उसे आप पोस्ट भी कह सकते हैं, पॉपी कुल का पौधा होता है। हम दाने का प्रयोग करते हैं मसाले के तौर पर, पोस्ता दाना।
अफीम जो होता है, पोस्ता या पोस्ट का ध्यान रखना है आपको, अधपका फल। इसके अधपके फल को डोडा भी कहा जाता है। क्वेश्चन है, अफीम कहाँ से प्राप्त होता है? अफीम अधपके फल से प्राप्त होता है। उस अधि अधपके फल से लेटेक्स मतलब उससे लसलसा या चिपचिपा पदार्थ अलग किया जाता है, उसको सुखा लिया जाता है और उससे अफीम तैयार की जाती है। इसमें 12 प्रतिशत तक मार्फिन पाई जाती है। तो मार्फिन भी कहाँ से प्राप्त होता है? अफीम। और अफीम कहाँ मिलता है? अधपका फल या डोडा से। और वो अधपका फल या डोडा किसका है? पोस्ता का, जो कि पॉपी कुल का पौधा है। जब इसको रिफाइन कर लेते हैं, प्रसंस्कृत करते हैं, तो इससे एक मादक पदार्थ या ड्रग्स जिसे कहते हैं, हेरोइन नामक पदार्थ तैयार होता है। तो पोस्ता का दाना जो कि एक औषधि रूप में भी प्रयोग होता है और इसका जो अधपका फल से प्राप्त लेटेक्स है वो अफीम जो होता है, ये भी आप देखेंगे कई एंटी एडिक्शन उपचारों में, दर्द निवारण में इन इसका प्रयोग किया जाता है। बारह प्रतिशत तक इसमें मार्फिन पाई जाती है। इसमें मार्फिन, कोडीन, बैन जैसे एल्केलाइड पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश में भी जैसे नीमच, मंदसौर, ये वो क्षेत्र हैं जहाँ पर अफीम का जो उत्पादन है वो सरकारी नियंत्रण में किया जाता है। अब हम बात करते हैं आगे सहजन या मुनगा के बारे में। सब परिचित हैं, हमारे यहाँ कढ़ी बनाई जाती है सहजन या मुनगा से। यह एक लोकप्रिय पौधा है, इसकी ऊंचाई लगभग दस मीटर उससे अधिक होती है। इसके छालों से भी लेटेक्स या लसलसा गोंद प्राप्त किया जाता है और इसके पत्ते, फल ये सब खाने के रूप में प्रयोग किए जाते हैं और यह आयरन का एक प्रमुख स्रोत स्रोत होता है जो गर्भवती माताओं के लिए लाभदायक है। इसके बाद हम बात करते हैं बहेड़ा। बहेड़ा के बारे में भी आप लोग परिचित हैं। इसका जो प्रयोग किया जाता है वह त्रिफला चूर्ण के निर्माण में किया जाता है। हर्रा, इसका भी प्रयोग त्रिफला के चूर्ण के रूप में किया जाता है। फिर है करी पत्ता या कढ़ी पत्ता, जिसे हम मीठी नीम भी कहते हैं। यह मुख्य रूप से दक्षिण भारत में और उत्तर भारत में भी पाया जाता है। इसका मुख्यतः प्रयोग जो है भोजन में सुगंध के लिए करते हैं। इसकी सुगंध जो है तीव्र होती है, लेकिन इसके कई जो हैं औषधीय महत्व भी हैं। इसी प्रकार से जैसे घास में दूधिया घास है, साधारणतः खेतों खलिहानी मैदानों में आपको दिख जाएगी। इसका भी जो प्रयोग है वो औषधि कार्यों में होता है। मीठी घास का भी प्रयोग जो है औषधि कार्यों में होता है। अब आगे बात करते हैं लौंग, सियाजियम एरोमेटिकम। सियाजियम एरोमेटिकम इसका वनस्पतिक नाम है। मारेटिसी कुल का ये पौधा है और यह यूजीनिया कैरियोफाइलेटा नाम से भी जाना जाता है। अब इसका जो पेड़ होता है वो सदाबहार पौधा है, लेकिन जो हम लौंग प्रयोग करते हैं, आपने अक्सर सुना होगा गांवों में बुजुर्गों को मांगते हुए कि लौंग का एक फूल देना, मतलब लौंग वास्तव में क्या है, फूल है।
यह सूखी हुई पुष्प कलिका है। सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन लौंग से लेकर ही बनता है कि लौंग है क्या, तो आंसर आपका है लौंग पुष्पकलिका कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं कि लौंग फूल है, जिसे हम अंग्रेजी में क्लोव कहते हैं। और ये जो क्लोव शब्द है वो लैटिन भाषा के शब्द क्लेवस से बना है, जिसका मतलब ही होता है कील या कांटा। देखने में लौंग की आकृति उसी तरह से होती है। इसके अंदर फाइबर, विटामिन और कई खनिज पदार्थ होते हैं। इसलिए लौंग को खाने में फ्लेवर के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है और उस फ्लेवर के रूप में इस्तेमाल करने से वो एक पोषण के रूप में भी भोजन में शामिल होता है। साधारण रूप से देखें तो मसूढ़ों के दर्द होने पर, दंत चिकित्सा के दौरान दर्द या दांत की अन्य समस्याओं के रूप में भी हम तेल का, ये लौंग का या तो सीधे फूल के रूप में या फिर तेल के रूप में हम प्रयोग करते हैं। अमलतास आपने देखा होगा, यह रोड के किनारे आपको दिख जाएगा, बड़े आकार का होता है, पीले आकार का पौधा होता, पुष्प होता है इसका अमलतास, जिसको हम अरगवद और राजवृक्ष भी कहते हैं। इसे गाँवों में किरमाला भी कहा जाता है और वानस्पतिक रूप से यह केसिया फिस्टुला के नाम से जाना जाता है। अमलतास की फलियां भी कई रोगों में उपयोगी होती हैं। यह कब्ज, बार बार बुखार और भोजन में अरुचि की समस्या को दूर करती हैं। इसके पौधों को ध्वनि प्रदूषण को दूर करने के लिए सड़कों के किनारे लगाया जा सकता है। तो इस तरह से हमने कुछ महत्वपूर्ण औषधीय महत्व के पौधों की चर्चा की। अब आपको भी स्वयं विचार करना होगा, जो कि जैसा कि मैंने शुरू में ही कहा था कि और भी ऐसे कितने पौधे हैं जो हम अपने आसपास देखते हैं और उनका किसी न किसी रूप में हम औषधि कार्यों में प्रयोग करते हैं। इस तरह के पौधों की सूची आप भी तैयार करिएगा। बाकी इसके आगे की चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।